नमस्कार साथियों, एलएम Geography के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का स्वागत और अभिनंदन। हम लोग बात कर रहे हैं सीईटी ग्रेजुएशन लेवल 2024 30 डेज एमसीक्यूज की, और 30 डेज एमसीक्यूज बैच में आज हम बात करेंगे भारत के खनिज यानी कि मिनरल्स ऑफ इंडिया। और जब हम भारत के खनिजों की बात करें तो सबसे पहले तो हमें ये क्लियर होना चाहिए कि खनिज किसे कहते हैं। तो सामान्यतः मिनरल्स या खनिज वे पदार्थ जिन्हें जमीन से खोदकर निकाला जाता है, जिनको भी भूगर्भ से खोदकर निकाला जाना जाता है, उत्खनन के रूप में, कूप खनन के रूप में, वे सब क्या कहलाते हैं? खनिज कहलाते हैं। और यदि हम भारत में बात करें तो मुख्य रूप से खनिज दो प्रकार के हैं, एक धात्विक खनिज यानी कि मेटेलिक मिनरल्स और दूसरे अधात्विक खनिज नॉन मेटेलिक मिनरल्स। और जब हम खनिजों की बात करें मेटेलिक मिनरल्स और नॉन मेटेलिक मिनरल्स, तो इसको लेके जो प्रश्न हमें एग्जाम में पूछे जाते हैं वह दो प्रकार से पूछे जाते हैं। एक तो पूछा जाता है इन खनिजों की क्या स्थिति है। स्थिति का मतलब है कि कौन-कौन सी चट्टानों में, कौन-कौन से राज्य क्षेत्रों में या किस खनन क्षेत्र में यह पाए जाते हैं। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो पूछा जाता है वह इनके उत्पादक और भंडारण वाले राज्य या फिर उनकी प्रमुख खान। तो जिस तरह से प्रश्न एग्जाम में पूछे जा रहे हैं उसी प्रकार के प्रश्नों पर आज हम विस्तार से अध्ययन करने वाले हैं। और शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और पहला प्रश्न आप लोगों के लिए, निम्नलिखित में से असुमेलित लोहा अयस्क क्षेत्र की पहचान कीजिए। A Dalli Rajhara Chhattisgarh, B Baba Budan Karnataka, C Guru Mahisani Jharkhand, D Badam Pahad Odisha. यानी कि निम्न में से कौन सा लोहा अयस्क क्षेत्र असुमेलित है, यानी कि लोहा अयस्क क्षेत्र और राज्य। अब सबसे पहले तो आपको यह क्लियर होना चाहिए कि भारत में जो लोहा अयस्क है, भारत में जो लोहा अयस्क है यह कहां पाया जाता है, तो ये ध्यान रखना, यह राजस्थान में धारवाड़ और कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। और लोहा अयस्क जो है वह कितने पार प्रकार का होता है? चार प्रकार का होता है।
मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट और सीडराइट। इनमें जो सबसे अच्छा लोहा अयस्क है वह है मैग्नेटाइट, और जो सबसे निम्न कोटि का लोहा अयस्क है वह है सीडेराइट। और जब हम भारत की बात करें तो भारत में मुख्य रूप से मैग्नेटाइट और हेमेटाइट प्रकार का लोहा अयस्क पाया जाता है। और सबसे ज्यादा यदि भारत में जिस लोहा अयस्क के भंडार है वह हेमेटाइट है। और ये कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि भारत में सर्वाधिक कौन सा लोहा अयस्क पाया जाता है, तो हेमेटाइट प्रकार का लोहा अयस्क पाया जाता है। क्लियर। अब आते हैं कि इसके प्रमुख खाने कौन सी हैं और कहाँ हैं। तो यदि हम बात करें डल्ली राजहरा, तो डल्ली राजहरा यहाँ लोहा अयस्क की छत्तीसगढ़ में खाने सही है। इसके बाद है बाबा बुदन की पहाड़ियां, जो कि कर्नाटका में लोहा अयस्क के लिए जानी जाती है। तीसरी है गुरु महि महिसानी। गुरु महिसानी झारखंड में नहीं है, कहां पर है? गुरु महिसानी कहां पर है? ओडिशा में। तो इसका सही उत्तर क्या है? सी। और बादाम पहाड़ कहां पर है? तो बादाम पहाड़ ओडिशा में। तो गुरु महिसानी और बादाम पहाड़ यह प्रमुख जो है लोहा अयस्क के भंडारण क्षेत्र या खाने। झारखंड में कौन सी है? तो झारखंड में है गोआ नाव मुंडी। गोआ नाव मुंडी जो कि लोहा अयस्क की खान है, यह कहां पर है? झारखंड में। तो इस तरह से हमें एक तो भारत के जो प्रमुख खनिज है जिसमें सबसे प्रमुख है लोहा अयस्क, लोहा अयस्क की खान और किस राज्य में है, यह सबसे इंपॉर्टेंट है। क्लियर। चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला है निम्नलिखित में से मैंगनीज उत्पादक क्षेत्र है। A Bailadila, B Keonjhar, C Malajkhand, D Koraput. अब सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि मैंगनीज मैंगनीज यह एक धात्विक खनिज है जो कि कहां पाया जाता है?
धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। क्लियर हो गया? और मैंगनीज के सबसे ज्यादा सर्वाधिक भंडार, यदि हम बात करें कि मैंगनीज के सबसे ज्यादा भंडार कहां पर है या इसका भंडारण कहां पर है, तो उनमें जो है वह है ओडिशा, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। यानी कि सबसे ज्यादा भंडार एक राज्य पूछा जाएगा तो कौन सा है? ओडिशा। उसके अलावा कर्नाटक में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में। और यदि आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक उत्पादन, तो इसका सर्वाधिक उत्पादन भी कहां होता है? ओडिशा में। और इसलिए जब भी मैंगनीज का प्रश्न विशेष रूप से एग्जाम में पूछा जाता है तो वह ओडिशा से पूछा जाता है। और मैंगनीज की जो सबसे प्रमुख खान है वह कौन सी है? क्योंझर है। तो इसका सही उत्तर क्या है? बी क्योंझर, जो कि ओडिशा में किसकी? मैंगनीज की सबसे बड़ी खान है। और इसीलिए ओडिशा भारत में सबसे ज्यादा मैंगनीज का भंडार। अब उत्पादन में मैंगनीज के साथ साथ यह ध्यान रखना, ओडिशा लिखा है लेकिन कई बार हमें कौन सा मिलता है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का जो बालाघाट क्षेत्र है, बालाघाट क्षेत्र यह मैंगनीज के लिए जाना जाता है। और ओडिशा का कौन सा क्षेत्र? क्योंझर क्षेत्र। तो अब वापस समझना कि मैंगनीज जो है यह धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाया जाता है और भारत में इसके सबसे ज्यादा भंडार ओडिशा क्योंझर में, जबकि सबसे ज्यादा उत्पादन जो है वह मध्य प्रदेश बालाघाट से होता है। अब यदि प्रश्न पर बात करें तो बेलाडिला यह छत्तीसगढ़ में, कहां पर है? छत्तीसगढ़ में। और यह किसके लिए जानी जाती है? लोहा अयस्क के लिए जानी जाती है। मलाजखंड यह कहां है? मध्य प्रदेश में। यह किसके लिए जाती है, जाना जाती है? तांबा के लिए जानी जाती है, तांबे की खाने। और कोरापुट यह ओडिशा में, जो कि बॉक्साइट या एल्यूमिनियम के लिए जानी जाती है। तो इस तरह से हमें एक तो जो भी खनिज है उसके सबसे ज्यादा भंडार या कहां से सबसे ज्यादा उत्पादन होता है, तो मैंगनीज के भंडार ओडिशा में है, उत्पादन ज्यादा कहां होता है? मध्य प्रदेश में। हालांकि मैंने पहले ओडिशा लिखा, लेकिन उत्पादन में मध्य प्रदेश का जो बालाघाट क्षेत्र है वहां से सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। तो इस प्रकार से हमें लोहा अयस्क के बाद जो दूसरा सबसे प्रमुख खनिज पूछा जाता है वह मैंगनीज। और क्यों पूछा जाता है, इसका सबसे बड़ा कारण है, वह कारण है कि भारत का सबसे बड़ा जो उद्योग है वह है लोहा इस्पात उद्योग। और लोहा इस्पात उद्योग में लोहा अयस्क के साथ मैंगनीज, चूना पत्थर और कोकिंग कोयला यह जो है कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होते हैं। और इसीलिए लोहा अयस्क और मैंगनीज को लेके विशेष रूप से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। और इसके बाद जो तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट खनिज है वह है एल्यूमिनियम। तो एल्यूमिनियम को लेके भी हम लोग आगे बात करने वाले हैं। अगला है, निम्नलिखित में से एल्यूमिनियम का अयस्क है। A pyrolusite, B bauxite, C wolframite, D magnetite. अब देखिए पायरोलूसाइट, यदि हम बात करें पायरोलूसाइट तो यह किसका अयस्क है? मैंगनीज का अयस्क है। बॉक्साइट किसका है? एल्यूमिनियम का अयस्क है। वुल्फ्रेमाइट किसका है? टंगस्टन का है। और मैग्नेटाइट किसका है? लोहा का। तो यहां जो है तो हमें प्रश्न पूछा गया है निम्नलिखित में से एल्यूमिनियम का अयस्क है, तो इसका सही उत्तर क्या है? वह है बी बॉक्साइट। क्लियर। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आता है कि एल्यूमिनियम कहां पाया जाता है, क्योंकि भारत में लोहा इस्पात उद्योग के बाद सबसे बड़ा जो उद्योग है वह है एल्यूमिनियम उद्योग। और एल्यूमिनियम उद्योग उन क्षेत्रों में स्थापित किया गया है जहां पर कच्चे माल की आपूर्ति है और साथ ही विद्युत ऊर्जा जो है पर्याप्त मात्रा में या विद्युत के पर्याप्त संसाधन उन क्षेत्रों में एल्यूमिनियम उद्योग का विकास ज्यादा हुआ। और जिसकी प्रमुख कंपनियां हैं बालको है, नालको है, हिंडालको है, इंडालको है, मालको है, वेदांता है, ये सब भारत में एल्यूमिनियम की कंपनियां हैं या एल्यूमिनियम की बड़े-बड़े कारखाने या जो है एल्यूमिनियम संयंत्र जिन्होंने भारत के अनेक राज्यों में एल्यूमिनियम की उद्योग की स्थापना की। अब हमें एल्यूमिनियम को लेके क्या प्रश्न और पूछे जाते हैं? एक तो एल्यूमिनियम उद्योग से आएँगे या फिर एल्यूमिनियम उत्पादक क्षेत्रों से आएँगे। तो एल्यूमिनियम जो है, जिसका अयस्क क्या है? बॉक्साइट। यह कहां पाया जाता है? तो ये ध्यान रखना, यह क्रिटेशियस कालीन बेसाल्ट चट्टानों में, क्रिटेशियस कालीन बेसाल्ट चट्टानों में किसके भंडार हैं? एल्यूमिनियम। जबकि लोहा, मैंगनीज, तांबा या तांबा या अन्य धात्विक खनिज उनके भंडार आपको धारवाड़ क्रम की चट्टानों में मिलेंगे, जबकि एल्यूमिनियम के भंडार क्रिटेशियस कालीन बेसाल्ट चट्टानों में मिलते हैं। अब यदि हम बात करें भारत में, तो भारत में इसके सबसे ज्यादा जो है भंडार कहाँ है? तो देखिए एल्यूमिनियम के सबसे ज्यादा भंडार, सबसे ज्यादा भंडार इसके हैं ओडिशा में, आंध्र प्रदेश में, गुजरात में और इन चार राज्यों में सबसे ज्यादा भंडार है। जबकि इसका सबसे ज्यादा उत्पादन एल्यूमिनियम या बॉक्साइट का सबसे ज्यादा उत्पादन कहां से होता है? तो ओडिशा से होता है। ओडिशा के बाद यदि पूछा जाता है तो झारखंड से, और झारखंड के बाद पूछा जाता है तो गुजरात से, और गुजरात के बाद पूछा जाएगा तो कहां से है? महाराष्ट्र से। तो इस तरह से भारत में एल्यूमिनियम को लेके दो तरह के प्रश्न आते हैं कि एल्यूमिनियम का अयस्क कौन सा है, कौन से चट्टानों में पाया जाता है, इसके सबसे ज्यादा भंडार कहाँ है और सबसे ज्यादा उत्पादन। एक राज्य पूछा जाएगा तो कौन सा होगा? ओडिशा। क्लियर। अब इसकी जो सबसे प्रमुख खान जो हमें एग्जाम में पूछी जाती है, वह पूछी जाती है, एक तो कालाहांडी और कोरापुट, ये दो जो है यह दोनों ही कहां पर हैं? ओडिशा में है और एल्यूमिनियम की प्रमुख खान है। और दूसरी पूछी जाती है ओडिशा के अलावा, वह है लोहरदगा, जो कि कहां पर है? झारखंड में। यानी कि एल्यूमिनियम को लेके जितने भी प्रश्न हैं वह इस प्रकार से पूछे जाते हैं। तीन तो प्रमुख खाने हैं और राज्यों में या तो ओडिशा पूछा जाता है या फिर उत्पादन में ओडिशा के बाद झारखंड और भंडारण में ओडिशा के बाद आंध्र प्रदेश। इस तरह से हमें एल्यूमिनियम को लेके प्रश्न पूछा था। इसके बाद बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक तांबा उत्पादक राज्य है? A Madhya Pradesh, B Rajasthan, C Jharkhand, D Andhra Pradesh. अब यहां पर समझना जो सबसे इंपॉर्टेंट है वह है तांबा। तांबा जिसका मानव ने सर्वप्रथम प्रयोग, यानी कि मनुष्य ने सबसे पहले धातु के रूप में किसका प्रयोग किया? तांबे का प्रयोग किया। और इसीलिए जब हम इतिहास का अध्ययन करते हैं तो हम पढ़ते हैं कि पाषाण युगीन सभ्यता के बाद ताम्र युगीन सभ्यता आई, ताम्र युगीन सभ्यताओं के बाद में कांस्य युगीन सभ्यताएं और कांस्य युगीन सभ्यताओं के बाद में लोहा युगीन सभ्यताएं आई। तो मानव ने सबसे पहले तांबे के रूप में किसका प्रयोग, सॉरी धातु के रूप में किसका प्रयोग किया? तांबे का। अब तांबा कहां पाया जाता है? तो तांबा जो है यह धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। कौन से क्रम की? धारवाड़ क्रम की चट्टानों में। तो इसके सबसे ज्यादा भंडार कहां पर है? तो यदि हम तांबे के भंडारों की बात करेंगे तो भारत में सबसे ज्यादा इसके भंडार कहां है? वह है राजस्थान, दूसरा मध्य प्रदेश और तीसरा जो है वह है झारखंड। और इसका सबसे ज्यादा उत्पादन की बात करें तो इसके सबसे ज्यादा उत्पादन जो है कहां होता है?
मध्य प्रदेश, राजस्थान और झारखंड में होता है। अब यहां पर ध्यान रखना जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसके सबसे ज्यादा भंडार मध्य प्रदेश, सॉरी राजस्थान, झारखंड और मध्य प्रदेश। अब यहां समझना जो सबसे इंपॉर्टेंट है वह है कि तांबा जो धारवाड़ क्रम की चट्टानों में पाया जाता है, इसके सबसे ज्यादा भंडार कहां पर है? राजस्थान में। जबकि सबसे ज्यादा उत्पादन कहां होता है? मध्य प्रदेश में। तो निम्नलिखित में से सर्वाधिक तांबा उत्पादक राज्य कौन सा है? इसका सही उत्तर है ए। यदि आता है कि निम्नलिखित में से तांबे के सर्वाधिक भंडार कहां है तो राजस्थान होता। और इसके जो प्रश्न हमें खान के रूप में पूछे जाते हैं तो दो पॉइंट आपको याद रखना है कि सबसे बड़ी खान पूछी जाए, तांबे की सबसे बड़ी खान है तो वह है खेतड़ी, जो कि भारत की सबसे बड़ी तांबे की खान है। और सबसे ज्यादा उत्पादन पूछा जाता है तो कहां से है? मलाजखंड, जो कि मध्य प्रदेश की बालाघाट क्षेत्र में मलाजखंड जो है यह किसके लिए जाना जाता है? तांबा उत्पादक क्षेत्र। सबसे ज्यादा उत्पादन मलाजखंड से होता है, जबकि सबसे ज्यादा भंडार कहाँ है? खेतड़ी। और इसीलिए हम कहते हैं कि भारत में सबसे ज्यादा तांबे के भंडार राजस्थान में है, जबकि सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ होता है? मध्य प्रदेश में। तो एक एक राज्य जहां पर अलग अलग है उनको विशेष रूप से एग्जाम में पूछा जाता है। चले आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक लोहा अयस्क भंडारण वाले राज्यों का सही समुच्चय है। A Karnataka, Jharkhand, Odisha. B Odisha, Chhattisgarh, Karnataka. C Karnataka, Odisha, Jharkhand. और डी ओडिशा, झारखंड, कर्नाटक। यह सबसे इंपॉर्टेंट है और यहां से क्या प्रश्न बनता है हमें उस पर पता कि जो लोहा अयस्क है, लोहा अयस्क यह कहां पाया जाता है? यह धारवाड़ और कुड़प्पा क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। अभी लोहा अयस्क की बात करें तो सबसे ज्यादा भंडार और सर्वाधिक उत्पादन। यदि हम बात करें भंडार की तो सबसे ज्यादा भंडार इसके कहां पर है? ओडिशा में। ओडिशा के बाद झारखंड और झारखंड के बाद कर्नाटक। जबकि इसके सबसे ज्यादा उत्पादन की बात करें तो सबसे ज्यादा उत्पादन कहां होता है? ओडिशा में। ओडिशा के बाद छत्तीसगढ़ में और छत्तीसगढ़ के बाद कहां पर? कर्नाटक में। कर्नाटक में होता। तो अब देखिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक लोहा अयस्क भंडारण, तो सबसे पहले ओडिशा, झारखंड और कर्नाटक। इसका सही उत्तर क्या है? डी। यदि उत्पादन पूछा जाता तो यहां, यहां उत्पादन। अब हमें खान के संदर्भ में भी क्लियर होना चाहिए कि लोहा अयस्क की कौन-कौन सी खानें हैं। तो यदि हम ओडिशा की बात करें तो ओडिशा में गुरु महिसानी और बादाम पहाड़ है। झारखंड में गोवा नावमुंडी है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहां पर और कर्नाटक में बाबा बुदन की पहाड़ियां, जो सबसे ज्यादा पूछी जाती है कि बाबा बुदन की पहाड़ियां किसके लिए जानी जाती है, तो लोहा अयस्क के लिए जानी। तो लोहा अयस्क के दोनों तरह से प्रश्न पता होना चाहिए कि कौन सी खाने हैं और कौन से राज्यों में इसके भंडार हैं या किन राज्यों में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक खनिज संपदा से समृद्ध पेटी है। ए उत्तर पश्चिम पेटी, बी दक्षिण पश्चिम पेटी, सी छोटा नागपुर पेटी, डी मध्यवर्ती पेटी। अब यदि हम भारत में बात करें तो भारत में जो है खनिज संपदा खनिज संपदा की कुल पाँच पेटियाँ हैं। कितनी? पाँच। कौन कौन सी हैं? एक तो है छोटा नागपुर पेटी, उसके बाद है उत्तर पश्चिम पेटी, उसके बाद है दक्षिण पश्चिम पेटी, उसके बाद है दक्षिण पेटी और मध्यवर्ती पेटी। इन सभी पेटियों में सबसे ज्यादा खनिजों के भंडार है वह आपको कहां मिलेंगे? छोटा नागपुर पेटी, क्योंकि यहां पर कोयला है, लोहा अयस्क है, मैंगनीज है, बॉक्साइट है, यूरेनियम, इन सभी के क्या है? भंडार है। और इसीलिए भारत में खनिज संपदा की दृष्टि से जो प्रमुख पेटी है इसका सही उत्तर क्या है? सी, छोटा नागपुर पेटी। और जो छोटा नागपुर पेटी में सबसे ज्यादा कोयले के भंडार है, और कौन सा कोयला है? यहां गोंडवाना लैंड की अवसादी चट्टानों में बिटुमिनस कोयले के भंडार है। तो ये ध्यान रखना कि भारत में सबसे ज्यादा कौन सा कोयला निकाला जाता है? बिटुमिनस कोयला निकाला जाता है। कहां से पाया जाता है? तो गोंडवाना लैंड की अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। और इसके लिए जो प्रमुख क्षेत्र है वह कौन सा है? छोटा नागपुर का पठार। और इसीलिए छोटा नागपुर के पठार को क्या कहा जाता है? भारत का रूर प्रदेश, भारत के रूर प्रदेश के रूप में भी जाना जाता है। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से चांदी का दूसरा सर्वाधिक उत्पादक राज्य है। A Rajasthan, B Madhya Pradesh, C Karnataka, D Odisha. अब यहां पर समझना जो सबसे इंपॉर्टेंट है वह है कि चांदी जो कि एक मिश्रण के रूप में प्राप्त होती है, यानी कि चांदी की कोई एक अलग खुद की खानी है, चांदी दूसरी धातुओं के साथ निकलती है। तो राजस्थान की बात करते हैं तो सीसा और जस्ता के साथ निकलती है। मध्य प्रदेश में हम बात करें तो तांबे के साथ निकलती है। कर्नाटका में बात करें तो वह सोने के साथ निकलती है। क्लियर हो गया? यानी कि चांदी मिश्रण के रूप में निकलती है। अब चांदी के सबसे ज्यादा यदि हम बात करें भंडार की, तो चांदी के सबसे ज्यादा भंडार कहां मिलेंगे आपको? राजस्थान में। और चांदी का सबसे ज्यादा उत्पादन, उत्पादन भी कहां होता है? राजस्थान में होता है। क्लियर? लेकिन हमें पूछा गया है निम्नलिखित में से चांदी का दूसरा सर्वाधिक, तो दूसरा सर्वाधिक ध्यान रखना वह कौन सा है? कर्नाटक है। उत्पादक, सॉरी, दूसरा सर्वाधिक उत्पादक जो है वह कौन सा राज्य है? यानी कि भारत में जो चांदी है वह राजस्थान में सीसा जस्ता के साथ और कर्नाटक में सोने के साथ निकलती है। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? सी। लेकिन यदि यह पूछा जाए कि भारत में चांदी का दूसरा सर्वाधिक भंडारण वाला राज्य कौन सा है, तो ध्यान रखना दूसरा है झारखंड, तीसरा है आंध्र प्रदेश और चौथा है कर्नाटक। और चांदी की जो है, जब हम खान की बात करते हैं तो चांदी की सबसे पहली खान जावर की खान, जो कि मोचिया मगरा उदयपुर में। यानी कि राजस्थान में चांदी की सबसे पहले खान की खोज कहां की गई? जावर में, जिसे जावर की खान कहते हैं, जो कि मोचिया मगरा उदयपुर में। और अभी हाल ही में विश्व में चांदी की दूसरी सबसे बड़ी खान, ये ध्यान रखना, दूसरी जो सबसे बड़ी खान है चांदी की वह है सिंदेसर खुर्द, जो कि कहां पर है? राजसमंद। सिंदेश्वर खुर्द यहां विश्व की दूसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक खान है। करंट के अनुसार एग्जाम में पूछा जा सकता है कि विश्व की दूसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक खान कौन सी है, तो वह है सिंदेसर खुर्द, जो कि कहां पर है? राजसमंद। जबकि सबसे पहली चांदी की खान की खोज कहां की गई थी? जावर, जो कि मोचिया मगरा में स्थित है, उदयपुर में। क्लियर? तो इस तरह से हमें भारत के संदर्भ में चांदी को लेकर प्रश्न पूछा जा सकता है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला है, निम्नलिखित में से यूरेनियम उत्पादक क्षेत्र नहीं है। निम्नलिखित में से यूरेनियम उत्पादक क्षेत्र नहीं है। A Jadugoda, B Rohila Khandela, C Kerua Dingri, D Kalahandi. अब समझना सबसे पहले तो यूरेनियम क्या है। यूरेनियम एक आणविक खनिज है और इसकी जो प्रमुख खाने हैं वह है एक तो जादूगोड़ा, कहां पर है? झारखंड में। दूसरी है रोहिला खंडेला, यह कहां पर है? राजस्थान में। ये दो प्रमुख खाने। केरुआ डूंगरी भी जो है वह किसकी है? यूरेनियम की खान। लेकिन कालाहांडी जो है इसका संबंध यूरेनियम से नहीं है। यह किसकी है? यह बॉक्साइट की यह बॉक्साइट की जो खान है और कहां पर है? ओडिशा में। ओडिशा में सबसे बड़ी बॉक्साइट की खान के रूप में यह एल्यूमिनियम की खान के रूप में एग्जाम में पूछी जाती है। इस तरह से हमें प्रश्न पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा यूरेनियम उत्पादक, क्योंकि भारत में सबसे ज्यादा जो है उत्पादन थोरियम का आणविक खनिज के रूप में थोरियम का उत्पादन होता है, सबसे ज्यादा भंडार भी थोरियम के, लेकिन परमाणु रिएक्टर में आणविक ऊर्जा के रूप में सबसे ज्यादा जो है यूरेनियम का क्या प्रयोग किया जाता है। इसीलिए यूरेनियम को लेके विशेष रूप से हमें एग्जाम में प्रश्न राजस्थान से पूछा जाता है तो रोहिला खंडेला, और भारत के संदर्भ में पूछा जाता है तो जादूगोड़ा किसके लिए जानी जाती है? तो झारखंड की जादूगोड़ा यह यूरेनियम के लिए जानी जाती है। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला है, निम्नलिखित में से मालाबार क्षेत्र में भंडारण वाला आणविक खनिज है। A uranium, B thorium, C lithium, D beryllium. देखिए सबसे पहले मालाबार क्षेत्र, यह मालाबार क्षेत्र कहां है? मालाबार क्षेत्र जो है यह केरल का तटीय प्रदेश है। केरल का तटीय प्रदेश है जहां पर मोनोजाइट प्रकार का थोरियम पाया जाता है। तो निम्नलिखित में से मालाबार क्षेत्र किसके लिए जाना जाता है? इसका सही उत्तर है वह है बी थोरियम। और भारत में सर्वाधिक उत्पादन और सर्वाधिक भंडारण, यानी कि सबसे ज्यादा भारत में जो आणविक खनिज निकाला जाता है वह कौन सा है? थोरियम। सबसे ज्यादा किसके भंडार हैं? थोरियम के। और कहां है सबसे ज्यादा? तो मालाबार क्षेत्र। और मालाबार क्षेत्र के अलावा पूछा जाता है तो वह है कोरोमंडल तट, जो कि तमिलनाडु का तटीय प्रदेश है। अब यदि हम बात करें यूरेनियम के, तो यूरेनियम के कहां कहां भंडार हैं? तो यूरेनियम के जो भंडार है वह है एक तो जादूगोड़ा जो कि झारखंड में है, और रोहिला खंडेला, जो कि सीकर राजस्थान में। लिथियम के हाल ही में भंडारों की खोज की गई है। कहां कहां? एक तो जम्मू कश्मीर में और दूसरी डेगाना राजस्थान में। और बेरिलियम के सबसे ज्यादा भंडार कहां पर हैं? राजस्थान। तो इसीलिए जब भी हम आणविक खनिजों के प्रश्नों पर बात करते हैं तो निश्चित रूप से हमें राजस्थान से पूछे जाने की संभावना ज्यादा है, क्योंकि बेरिलियम के सबसे ज्यादा भंडार हैं और हाल ही में विश्व का सबसे बड़े लिथियम के भंडारों की खोज थार के मरुस्थल में जो है डेगाना नागौर में की गई। और रोहिला खंडेला क्षेत्र यहां भी यूरेनियम के लिए जाना जाता है। तो अधिकांश आणविक खनिजों के प्रश्न हमें राजस्थान के संदर्भ में पूछा जाता है। और थोरियम जो कि हालांकि राजस्थान में जो है सेंद्रा पाली से या इसके बाड़मेर और जैसलमेर में भंडार मिले हैं, लेकिन सबसे ज्यादा भंडार आपको कहां मिलेंगे? मालाबार क्षेत्र में। और इसीलिए आणविक खनिजों में थोरियम का प्रश्न सदैव केरल से पूछा जाता है और अन्य आणविक खनिजों के प्रश्न राजस्थान से पूछे जाते हैं। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से किस खनिज का राजस्थान एकमात्र उत्पादक राज्य नहीं है? ए सीसा जस्ता, सेलेनाइट, वोलेस्टोनाइट, डी गार्नेट। अब देखिए, राजस्थान एकमात्र उत्पादक राज्य, इसका तात्पर्य है कि राजस्थान का एकाधिकार, राजस्थान का एकाधिकार कि किन खनिजों में राजस्थान का एकाधिकार है। तो राजस्थान के एकाधिकार वाले खनिज, और एकाधिकार वाले खनिज का मतलब है ऐसे खनिज जिसका उत्पादन केवल राजस्थान में होता है। तो इसके अंतर्गत सबसे पहले है वह है सीसा जस्ता, सीसा जस्ता जिसे हम जुड़वा खनिज के रूप में जानते हैं। दूसरा है सेलेनाइट यानी कि रवेदार जिप्सम, और तीसरा है वोलेस्टोनाइट। इसका मतलब डी गार्नेट, जिसे स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तांबड़ा या रक्तमणि के रूप में जानते हैं। इसमें हमारा राजस्थान का पहला स्थान तो है, लेकिन एकाधिकार नहीं है। और गार्नेट की जो सबसे प्रमुख खान है वह है राजमहल टोंक। यहां गार्नेट यानी तांबड़ा की रक्तमणि की सबसे बड़ी खान है। तो इस प्रकार से हमें राजस्थान में यानी राजस्थान के एकाधिकार वाले तीन खनिज विशेष रूप से एग्जाम में पूछे जाते हैं। चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हीरे की सबसे बड़ी खान है? A Golconda, B Panna, C Kolar, D Kesarpura. हीरा जो कि क्या है? कार्बन का अपर रूप है। हीरा यह क्या है? कार्बन का अपर रूप है जो कि रूपांतरित या कायांतरित चट्टानों में पाया जाता है। और भारत में सबसे ज्यादा हीरे के भंडार कहां पर हैं? मध्य प्रदेश में। और मध्य प्रदेश में भी कहां पर हैं? तो पन्ना और सतना, यह दोनों मध्य प्रदेश के स्थान हीरे के लिए जाने जाते हैं। हीरे की सबसे बड़ी खाने हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? बी पन्ना, जो कि कहां पर है? मध्य प्रदेश। गोलकुंडा यह कहां पर है? आंध्र प्रदेश। और यह किसके लिए जाना जाता है? कोहिनूर हीरा किस खान से मिला था? तो गोलकुंडा की खान से मिला था। और कोलार जो कि कहां पर है? कर्नाटक में। यह स्वर्ण भंडार सोने की सबसे बड़ी खान के रूप में जानी जाती है। और केसरपुरा यह राजस्थान के प्रतापगढ़ में जो कि हीरे की एकमात्र खान कहां पर है? राजस्थान में हीरे की एकमात्र खान कौन सी है? केसरपुरा प्रतापगढ़। तो इस तरह से हमें हीरा जो कि एक बहुमूल्य खनिज के रूप में जाना जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है। चला आगे बात करते हैं अगला प्रश्न। निम्नलिखित में से कोयला उत्पादक क्षेत्र नहीं है। ए रियांसी क्षेत्र, बी यह है पलाना, पलाना, सी तातापानी और डी रुद्र सागर। अब सबसे बात पहले बात करते हैं कोयला। कोयला यह जो है, यह एक ईंधन या जीवाश्म खनिज के रूप में जाना जाता है। अब यह कहां कहां पाया जाता है तो ध्यान रखना, यह एक तो रूपांतरित चट्टानों में पाया जाता है और दूसरा यह गोंडवाना लैंड की अवसादी चट्टानों में पाया जाता है और, और टर्सरी कालीन अवसादी चट्टानों में यह पाया जाता है। अब जो रूपांतरित चट्टान में पाया जाता है वह है एंथ्रासाइट। गोंडवाना लैंड की अवसादी चट्टानों में जो पाया जाता है वह है बिटुमिनस और टर्सरी कालीन अवसादी चट्टानों में पाया जाता है वह है लिग्नाइट। क्लियर। अब एंथ्रासाइट जो कोयला है यह पाया जाता है रियासी क्षेत्र जम्मू कश्मीर में। बिटुमिनस, बिटुमिनस कोयला जो है यह पाया जाता है छोटा नागपुर के पठार में। और लिग्नाइट के जो भंडार है वह है ब्रह्मपुत्र नदी घाटी में, पश्चिमी राजस्थान में और तमिलनाडु। अब हमें पूछा गया है निम्नलिखित में से कोयला उत्पादक क्षेत्र नहीं है, तो रियांसी क्षेत्र यहां कहां पर है? जम्मू कश्मीर में, जहां पर एंथ्रासाइट कोयले का भंडार है। पलाना कहां पर है? यहां बीकानेर में, जो कि टर्सरी कालीन लिग्नाइट कोयले की एशिया की सबसे बड़ी खान है। और ताता पानी यहां कहां पर है? छत्तीसगढ़ में, जो कि गोंडवाना लैंड की अवसादी चट्टानों में कोयले के भंडार है। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? डी, रुद्र सागर। रुद्र सागर जो है यह कहां पर है? त्रिपुरा के अंतर्गत है और यहां पर पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के क्या है? भंडार है। क्लियर? चला आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से खनिज तेल के लिए प्रसिद्ध माकुम क्षेत्र का संबंध है? A Assam, B Gujarat, C Andhra Pradesh, D Tripura. अब सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि माकुम क्षेत्र किसके लिए जाना जाता है। तो माकुम क्षेत्र है यहां पेट्रोलियम या खनिज तेल के लिए जाना जाता है। और यहां पूर्वोत्तर राज्यों में किस राज्य में है? असम में है। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? ए। अब गुजरात में कौन कौन से हैं? तो गुजरात में है वह है अंकलेश्वर जो है गुजरात में है। आंध्र प्रदेश में जो है वह है रावा तट, यहां कृष्णा और गोदावरी बेसिन के अंतर्गत आंध्र प्रदेश में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के लिए जाना जाता है। और त्रिपुरा में जो है वह है रुद्र सागर, जो कि पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस के लिए जाना जाता है। तो इस तरह से हमें एक तो पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र कि भारत में सबसे ज्यादा पेट्रोलियम का उत्पादन कहां होता है, सबसे ज्यादा पेट्रोलियम या खनिज तेल का उत्पादन कहां होता है? बॉम्बे हाई। और बॉम्बे हाई के बाद में कहां होगा?
बाड़मेर सांचौर बेसिन में। यानी कि राजस्थान भारत में दूसरा सबसे बड़ा पेट्रोलियम उत्पादक राज्य है। सबसे ज्यादा पेट्रोलियम का उत्पादन अपतटीय क्षेत्र में होता है और अपतटीय क्षेत्र के बाद सबसे ज्यादा जो है वह राजस्थान के बाड़मेर सांचौर में होता है। और इसीलिए हमें पेट्रोलियम के राजस्थान से जब भी प्रश्न पूछे जाते हैं बाड़मेर सांचौर बेसिन से पूछे जाते हैं, जहां पर भारत की पहली इको फ्रेंडली रिफाइनरी पचपदरा में स्थापित की गई है और भारत का पहला पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स की भी स्थापना वहीं पर की गई। इस तरह से हमें जो भारत के प्रमुख खनिज जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिनकी खाने प्रमुख कौन सी है, कौन से उत्पादक राज्य, उसके बारे में चर्चा की। और इसी के साथ हमारा भारत के खनिज टॉपिक कंप्लीट होता है। आगे हम भारत के ऊर्जा संसाधन को लेके बात करेंगे और भारत के ऊर्जा संसाधन और साथ ही साथ भारत के प्रमुख जो है राष्ट्रीय राजमार्ग जिनको लेके प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन प्रश्नों पर हम कल चर्चा करेंगे। और उसके बाद जो है हम राजस्थान के भूगोल पर भी बात करने वाले हैं, क्योंकि कई विद्यार्थियों के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर सीईटी के लिए राजस्थान के भूगोल को नए जिलों के अनुसार या नए आंकड़ों के अनुसार बताइए। तो साथियों, पहले हम इंडियन Geography के जो दो टॉपिक बचे हुए हैं, ऊर्जा संसाधन और राष्ट्रीय राजमार्ग, उनको लेके पहले हम बात करेंगे और उसके बाद हम राजस्थान के भूगोल पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे। इसी प्रकार से एमसीक्यू के माध्यम से राजस्थान के भूगोल के प्रश्न करेंगे, ताकि आपके जो सीईटी, चाहे वह ग्रेजुएशन लेवल हो चाहे वह आपके ट्वेल्थ लेवल हो, दोनों में विशेष रूप से जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं उस पर बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.